Hello Dosto, Namskar. आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra Education और मैं हूं Harsahay Chopra. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एग्जाम में Guessing work यानी Tukka लगाना सही है या नहीं, Tukka कौन-कौन सी कंडीशन में लगाना चाहिए और कितना लगाना चाहिए, ये हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें। तो दोस्तों, अगर कोई ये सोचे कि मैं एग्जाम में सभी क्वेश्चन में Tukka लगाकर 550 प्लस का स्कोर ले आऊँगा, तो ये उनका सोचना गलत है। आज तक सभी क्वेश्चन में Tukka लगाकर किसी भी स्टूडेंट ने गवर्नमेंट कॉलेज प्राप्त नहीं की है। ये मेरा अपना अनुभव है। यानी कि Tukka नहीं lagana chahiye, क्योंकि नीट में Negative marking होने से अगर आप पाँच क्वेश्चन गलत करते हैं और एक क्वेश्चन सही करते हैं तो आप माइनस वन मार्क्स प्राप्त कर पाते हैं। तो ऐसे करके आपका स्कोर माइनस में चला जाता है। हाँ, आप एक लिमिट में रहकर Tukka लगा सकते हैं, वो भी एलिमिनेशन मेथड यूज़ करते हुए। आपको एलिमिनेशन मेथड के बारे में मैंने पहले भी वीडियो में बताया था कि आपके पास चार ऑप्शन हैं, इनमें से आप ऐसे ऑप्शन को बाहर निकालें जिसमें आपको ये लगे कि ये ऑप्शन बिल्कुल नहीं हो सकता है। बचे तीन ऑप्शन, उसमें से एक फिर से ऐसे ऑप्शन को निकालें कि ये भी नहीं हो सकता है। बचे आपके पास दो ऑप्शन, तो इनमें आप यहाँ पर Guessing work कर सकते हैं कि ये ऑप्शन हो सकता है। तो अगर आप Tukka लगाना चाहते हैं तो सिर्फ एलिमिनेशन मेथड यूज करते हुए ही Tukka लगाना है और उन क्वेश्चन में Tukka बिल्कुल नहीं लगाएं जिस क्वेश्चन के बारे में आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है। इस एलिमिनेशन मेथड से भी Tukka आप पाँच से दस क्वेश्चन में ही लगाएं। और मैं तो आपको ये कहूँगा कि आप जितना हो सके इस Tukka लगाने से बचें तो बेहतर ही रहेगा, क्योंकि कभी-कभी ऐसा सोचने लगते हैं कि अगर हमने दस क्वेश्चन में Tukka लगाया और वो सारे के सारे सही हो गए तो हमें फोर्टी मार्क्स गेन हो जाएंगे, लेकिन ये सारे तुक्के सही नहीं हो सकते। इनमें से पूरे के पूरे टेन क्वेश्चन गलत हो गए तो आप माइनस मार्क्स गेन कर पाएंगे, यानी माइनस में चले जाएंगे। अगर नौ गलत हो गए, एक क्वेश्चन आपका सही रहा तो भी आप माइनस पाँच मार्क्स गेन कर पाएंगे। अगर दो क्वेश्चन सही होते हैं तो आप बराबर रहेंगे, और अगर आप तीन क्वेश्चन सही करते हैं और सात क्वेश्चन गलत करते हैं तो पाँच नंबर का आपको फायदा होगा। लेकिन तीन से ज़्यादा अगर आप क्वेश्चन सही करते हैं दस क्वेश्चन में से तो आपको फ़ायदा होगा, लेकिन ये एलिमिनेशन मेथड यूज़ करके ही संभव है, क्योंकि इसमें एक एक नंबर का इम्पोर्टेंस है NEET Exam में। तो दोस्तों और कॉन्फिडेंस होकर किसी भी क्वेश्चन का आंसर नहीं देना है, क्वेश्चन को एक बार ध्यान से पढ़ना है फिर आंसर देना है। वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा कि आपको एग्जाम में Tukka नहीं लगाना है, अगर लगाना भी है तो एलिमिनेशन मेथड को ज़रूर यूज़ करना है। और अगर ऐसे क्वेश्चन में Tukka बिल्कुल नहीं लगाना है जिसका आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप तैयारी ही इतनी रखो कि Tukka लगाने की ज़रूरत ही ना हो। अगर आपकी तैयारी अच्छी होगी तो हर क्वेश्चन का आंसर तो आपको आएगा ही, और ऐसे दो चार क्वेश्चन ही बचेंगे जिसमें आप एलिमिनेशन मेथड यूज कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप Negative marking से बच सकते हैं। तो दोस्तों आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।